Welcome to Agri Guru coaching Jagdalpur. आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है एक नए टॉपिक के साथ। तो आज जिस टॉपिक के बारे में हम डिस्कशन करेंगे वो टॉपिक होगा आपका Breeds of Goat, अर्थात बकरियों की नस्लें। तो जैसे कि हमने इससे पहले देखा था भैंसों की नस्लें के बारे में जाना था, गाय की नस्लों के बारे में जाना था, वैसे ही हम बकरियों की नस्लों के बारे में जानेंगे। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कुछ बेसिक नॉलेज जो रहता है उसके बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं। जैसे कि जो बकरी है उसका वैज्ञानिक नाम क्या रहता है आपका, कैप्रा हिरकस, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखेंगे, पूछा गया है बहुत बार। और अगर आपको ये पूछा गया कि बकरी की कितनी रजिस्टर्ड नस्लें हैं, जैसे कि भैंस में सोलह थी ना, वैसे ही आपकी बकरियों में कितनी रजिस्टर्ड नस्लें हैं, ट्वेंटी, बीस नस्लें हैं। इसके बाद जो आपकी बकरी रहते हैं उसको गरीबों की गाय कहा जाता है। ये भी आपका बहुत बार क्वेश्चन में पूछा गया है कि गरीबों की गाय किसे कहते हैं, पुअर मैन्स काउ, ठीक है, पुअर मैन्स काउ किसको कहते हैं आपका, बकरी, गोट को कहा जाता है। इसके बाद यह एक जो वर्सेटाइल ड्रॉट एनिमल है, ठीक है, बहुमुखी है, गर्मियों में आराम से अच्छा खासा जी सकता है, वर्सेटाइल रहता है। इसके बाद जो एक और चीज़ आपको पूछी गई है कि राजस्थान का चलता फिरता फ्रिज किसे कहते हैं, ठीक है। अभी थोड़ा सा कॉमेडी चीज़ हो सकता आपको लगे ऐसा, बट हाँ जो राजस्थान में है वहाँ पे बकरियों को चलता फिरता फ्रिज कहा जाता है, ठीक है। और इसके बाद आइए इसकी Classification के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं। तो Classification देखिए, बेसिकली इसके दो Classification है, देसी ब्रीड्स और एग्जॉटिक ब्रीड्स, अर्थात देशी नस्ल और विदेशी नस्ल। पर इसको छोड़ के इनकी और भी Classification है, जैसा कि सबसे पहले on the basis of climate या आप जियोग्राफी बोल सकते हैं, भौगोलिक आधार पे। फिर second on the basis of utility, जैसे हमने देखा था गाय के केस में भी था, मांस के लिए और दूध के लिए इसका उपयोग था। तो जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है उसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं on the basis of utility. तो सबसे पहला आता है इसमें जो दुधारू नस्ल, जो आपकी मिल्च ब्रीड्स हैं जो दूध देते हैं, उनमें कौन-कौन से आता है आपका, जमुनापारी, बरबरी, बीटल, सूरती, ये मेन है, ठीक है। कौन-कौन से हैं, जमुनापारी, बरबरी, बीटल, सूरती। उसके बाद सेकंड जो यूटिलिटी है वो आपके मांस उत्पादक नस्लें, मतलब मीट प्रोडक्शन के लिए जिनका उपयोग किया जाता है। जनरली आपको पता होगा बकरी का उपयोग मीट के लिए किया जाता है, दूध के लिए बहुत कम किया जाता है। तो मीट प्रोडक्शन के लिए आपको जो बहुत मेन नस्ल है वो याद रखेंगे, बीबीजी, ब्लैक बंगाल गोट। ये बहुत बार पूछा गया है, इसकी कुछ स्पेशलिटी है, हम पढ़ेंगे इसको डिटेल में। इसको छोड़ के आपकी जमुनापारी है, ओस्मानाबादी है, संगमनेरी है और सिरोही, सिरोही है, ठीक है। तो जैसे कि इसमें आप देखेंगे कि जमुनापारी दुग्ध उत्पादन में भी आया है और आपका किस में आया है, मांस उत्पादक में। तो ये क्या है, आपकी द्विकाजी नस्ल बन जाएगी, जो ड्यूअल पर्पस का हो। तो ऐसे बहुत सारे ड्यूअल पर्पस का हैं, बट जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो याद रखेंगे कि कौन सी नस्ल जो बकरी की है वो त्रिकाजी है, ठीक है। ट्राई पर्पस, ट्राई पर्पस मतलब क्या होगा, मांस एक हो गया आपका, दूध दूसरा हो गया, तो तीसरा किस चीज़ के लिए, रेशा, फाइबर्स के लिए भी इनका उपयोग किया जाता है। तो वो नस्ल है आपकी मारवाड़ी, याद रखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है ये मारवाड़ी जो ब्रीड है आपकी वो बकरी की इकलौती त्रिकाजी नस्ल है, ठीक है। और इसके बाद आपका classification on the basis of geography भी है, बट वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। उसमें हिमालय में रखा गया है आपका, हिमालय में बस आपको देखिए दो चीज़ बता देता हूँ। पहला जो हिमालयन रीजन्स के लिए आपका कौन कौन सा है, पश्मीना जिसको कश्मीरी बकरी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये पूछा गया है इसलिए मैं बता रहा हूँ। चेंगू है, चांगथांगी है और गद्दी है, ठीक है। कौन कौन सी है, पश्मीना, चेंगू, चांगथांगी, गद्दी। ये आपकी हिमालयन रीजन्स मतलब जम्मू कश्मीर और जो हिमाचल प्रदेश वाला एरिया है ना, वहाँ पे मेनली पाया जाता है। और जो दूसरा आपको याद रखना है वो है पूर्वी क्षेत्र मतलब ईस्टर्न रीजन्स। इसमें आपका पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और असम आता है। तो इसमें पहला तो ब्लैक बंगाल गॉट नाम से समझ आ रहा है, ब्लैक बंगाल गोट मतलब बंगाल नाम में आ रहा है। दूसरा है असम हिल्स, फिर नाम में असम आ रहा है। और तीसरा है गंजाम, ये उड़ीसा की नस्ल है, एक्चुअल में ये उड़ीसा का एक डिस्ट्रिक्ट है गंजाम, उसके नाम पे रखा गया है। तो इतना ही Classification आपका काफ़ी है नॉर्मल आपको बांटने के लिए। इसके बाद अपन देखते हैं कि देसी ब्रीड्स, ठीक है, ये जो हमने लिखा है देसी Breeds of Goats, मतलब जो बकरियों की देशी नस्लें हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जमुना पारी में। जमुना पारी है और इसका उद्गम स्थल क्या है, इटावा, यूपी। इसकी विशेषताएं हैं, यह बकरी की श्रेष्ठ द्विपरियोजनीय नस्ल है, बहुत अच्छी ड्यूल पर्पस ब्रीड है आपकी। ड्यूअल पर्पस मतलब क्या होगा आपका, दूध और मांस उत्पादन के लिए। इसी को गरीबों की गाय के नाम से भी जाना जाता है। देखिए बकरियों को तो गरीबों की गाय कहा ही जाता है, बट स्पेशली जमुना पारी जो रहता है ना, जमुना पारी को बकरियों का, सॉरी हाँ, गरीबों का गाय कहा जाता है, ठीक है। ये स्पेशल ब्रीड से आपकी, याद रखेंगे। और इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है वो ये है कि इसका रंग जो रहता है सफ़ेद, कत्थई, काले धब्बे युक्त। आप यहाँ तीन कलर देख सकते हैं, देखिए ये तो आपका वाइट हो गया एक, ये आपका बीच बीच में ब्लैक हो गया, और कत्थई, ठीक है, जिसको तांबा कलर ही बोल सकते हैं। तो इसका जो रंग रहता है सफ़ेद, कत्थई और काले धब्बे रंग युक्त रहते हैं। इसमें दाढ़ी पाई जाती है, ठीक है, बियर्ड रहता है इसका। यहाँ अगर आप ध्यान से देखेंगे, ये देखिए जो हल्की सी लटक रही है ना, ये दाढ़ी है, ठीक है, तो इसमें दाढ़ी पाई जाती है। अच्छा खासा लुक है भाई। अब अ, अगर ह्यूमंस रख सकते हैं तो एनिमल्स को भी होना चाहिए ना यार, बराबरी का हक है। चलिए इसमें जो आपको पूछी जाती है कि भारतीय नस्लों में सबसे बड़ी और दूध देने वाली नस्ल, ये याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है कि जमुना पारी क्या है आपका, जो आपके देशी नस्ल है उसमें सबसे ज़्यादा दूध उत्पादन डेढ़ से दो लीटर प्रतिदिन के हिसाब से ये देती है, किलोग्राम या लीटर में भी इसको लिखते हैं। इसके बाद जो है इसका वसा का जो प्रतिशत है वो चार से साढ़े चार पाया जाता है और इसके कान की लंबाई पच्चीस से तीस सेंटीमीटर। देखिए आप यहाँ ध्यान से देखेंगे इसका कान बहुत बड़ा है, ठीक है। ये स्पेस की ये इसकी जो है स्पेशलिटी है कि ये पूछा गया है ना आपका एक साल आया भी जमुना पारी की कान की लंबाई पूछी गई, कितना रहता है पच्चीस से तीस। इसका वितरण जो रहता है वो यमुना और चंबल नदी के मध्य रहती है, मतलब यमुना नदी कहाँ बहती है आपकी, वही आपका यूपी बिहार वाला जो रीजन है चंबल की घाटियाँ वहाँ पाई जाती है। इसके बाद घड़ी के पेंडुलम जैसे लटकते और घुमावदार कान हमने देखा था, लटक रहा था ऐसा पूरा सा, ठीक है। इसकी विशेषताएं हैं और इसे ग्रामीण बकरी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। क्या बोला जाता है इसे, ग्रामीण बकरी। क्लियर है। तो नेक्स्ट ब्रीड के बारे में अपन डिस्कशन करते हैं। नेक्स्ट ब्रीड जो है आपकी वो है बर्बरी। देखिए बर्बरी क्या ओरिजिन को लेके ना बड़ा कंफ्यूजन है, बहुत से स्टूडेंट को कंफ्यूज रहता है कि ये विदेशी नस्लों में है कि देशी नस्ल में। तो ये बिल्कुल आपकी सोमालिया जो अफ्रीका है वहाँ से लाई गई है, ठीक है। पर इसका अगर उद्गम स्थान आपको पूछा गया तो याद रखेंगे उत्तर प्रदेश, राजस्थान। यहाँ पे स्टूडेंट बहुत कंफ्यूज होते हैं, उनको लगता है कि सोमालिया अफ्रीका है तो इसको विदेशी में रख देते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये देशी नस्ल है। अब लाया गया है इसको अच्छा खासा इम्पोर्ट करके भाई, तो आप बिल्कुल उत्तर प्रदेशी मारिएगा। उसके बाद ये द्वि परियोजनी, फिर वही डुअल पर्पस जो है इसका काम है, दूध और मांस उत्पादन दोनों करती है। इसका दुग्ध उत्पादन भी लगभग एक से माफ़ कीजिएगा डेढ़ से दो लीटर के आसपास रहता है और वसा प्रतिशत साढ़े चार से पाँच प्रतिशत के आसपास। इसकी जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो ये हैं कि इसके कान छोटे हिरण के जैसे रहते हैं, सींग भी छोटे रहते हैं, शरीर का रंग जो रहता है सफ़ेद भूरा। आप यहाँ ध्यान से देख सकते हैं ये हिरण के जैसे आपको दिखेगा, एग्जैक्टली तो नहीं बोल सकता बट मोस्ट प्रोबेबली आपको हिरण ऐसे दिखेगा। पूरे चित्तीदार जो डॉट्स हैं इसके बॉडी में बने हुए हैं आपको दिख सकते हैं, इसके स्ट्रक्चर ही हिरण के जैसे दिख रही है। तो अगर आपको एग्जामिनेशन में कभी भी पूछा है कि बकरी की कौन सी नस्ल हिरण के समान दिखती है तो आपको याद रखना है बर्बरी है। और इसके बाद कर कद छोटा होता है और शरीर की अपेक्षा दूध अधिक देने वाली नस्ल है, ठीक है। और ये कस्बे और गांव में बांधने तो सिटी गोट्स जो आपकी शहरी बकरी है ना, जैसे आपकी पिछले में हमने क्या पढ़ा था, ये जो आपका जमुना पारी था इसको ग्रामीण बकरी के नाम से जाना जाता था, वैसे ही शहरी बकरी के नाम से किसको जाना जाता है, बर्बरी। यहाँ भी बहुत से लोगों को कन्फ्यूज़न होता है कि वो हमेशा कन्फ्यूज़ हो जाते हैं कि ग्रामीण बकरी आपकी कौन सी और शहरी बकरी, वो ग्रामीण में हमेशा बर्बरी को मार देते हैं और शहरी में जमुना पारी को, तो ऐसा नहीं है, दोनों उल्टे हैं। ग्रामीण में आपका जमुना पारी और शहरी में जो है वो आपका कौन सा है, बर्बरी है। इसके बाद जनरली जो बकरी रहते हैं वो एक बार में दो बच्चे को जन्म देते हैं, बट बर्बरी में एक स्पेसिफिकेशंस पाई जाती हैं कि ये तीन बच्चे भी दे देती है। इसका जो वजन रहता है वो पैंतीस से चालीस किलोग्राम और जो ब्यांत की अवधि रहती है इसको प्यूबर्टी टाइम बोलते हैं वो सोलह महीने, मतलब सोलह महीने में ये कैपेबल हो जाती है एक बच्चे के उत्पादन के लिए।
नेक्स्ट जो आपकी ब्रीड है वो है सुरती, फिर नाम से समझ आ रहा है सूरत, बड़ोदरा, जो आपका बड़ौदा गुजरात है। और ये इसकी स्पेसिफिकेशन है कि ये लंबी दूरी चलने के लिए सक्षम होती है, मतलब आप इसको ना आलसी टाइप का बोल सकते हैं थोड़ा, जैसे आपका साहिवाल था ना गाय में आलसी, ये भी है वैसे थोड़ी सी आलसी। और ये लेकिन दिखने में बड़ी सुंदर है। इसका जो शरीर है वो सफ़ेद रंग का रहता है, कान जो है वो लटके हुए पाए जाते हैं, ठीक है, इसके कान भी क्या है, लटके हुए रहते हैं। और अगर आप यहाँ ध्यान से देखें तो बहुत सुंदर ही दिख रही है, अच्छी खासी ब्रीड है। इसके बाद आपकी नेक्स्ट ब्रीड जो है वो है आपकी मेहसाना। तो मेहसाना जो नस्ल है वो आपकी भैंस में भी आई थी, अगर आपको याद होगा, मुर्रा क्रॉस सूरती थी। तो ये मेहसाना नस्ल है, आप याद रखेंगे, कन्फ्यूज़न ना हो कि गाय और भैंस और बकरी में कहीं भी कंफ्यूज हो जाए। ये भैंस की भी नस्ल है और आपकी बकरी की भी नस्ल है। यह फिर वही डुअल पर्पस, द्वि जो आप बोल सकते हैं कि दो काम के लिए डुअल पर्पस आपकी ब्रीड है। इसके बाद जो नेक्स्ट है आपकी ब्रीड है वो है ब्लैक बंगाल। इसके बारे में तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी जान, जो आपको जाननी पड़ेगी, क्योंकि इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। सबसे पहला गाय, सॉरी, जो मांस रहता है ना, बकरियों में सर्वश्रेष्ठ मांस वो आपका बर्बरी ब्लैक बंगाल गोट का रहता है। इसका नाम से ही ओरिजिन पश्चिम बंगाल होगा। और त्वचा मुलायम होने से जूतों के निर्माण में भी किया जाता है। तो जनरली आपको याद क्या रखना है कि इसका मीट बहुत फेमस है, ठीक है। और ये दुग्ध उत्पादन कितना रहता है, 500 ग्राम प्रति लीटर, बहुत कम रहता है। और ये अधिकतर काले रंग के होते हैं, बहुत डार्क ब्लैक रहते हैं, और जिसके कारण ये बहुत कीमती हैं, ठीक है। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट ब्रीड है वो है मारवाड़ी। देखिए मारवाड़ी जनरली आपको पता होगा गुजरातियों को कहा जाता है, ठीक है। आप बोलेंगे कि मारवाड़ी तो गुजराती और राजस्थानी वाला जो रीज़न है उनको मारवाड़ी कहा जाता है। तो मारवाड़ी जो नस्ल है वो आपकी मारवाड़ जिला राजस्थान का है, ठीक है। और इसकी स्पेसिफिकेशंस जो है वो याद रखेंगे कि ये जोधपुर जो एक है जिला, वो मारवाड़ क्षेत्र जोधपुर जो रहता है वहाँ पे इसका ओरिजिन पाया जाता है। इसकी विशेषताएं ये है कि सबसे पहले ये नस्ल में जो है प्रतिरोधी क्षमता जो रहती है बहुत अच्छी पाई जाती है, ठीक है। मतलब बीमारियों के प्रति अधिक आपकी <clears throat> प्रतिरोधी रहती है। फिर जैसे कि मैंने बोला जोधपुर रहता है, बीकानेर जैसलमेर पाई जाती है। कम दूध उत्पादन रहता है, 800 मिलीलीटर के आसपास जो रहता है वो इसका दुग्ध उत्पादन है। और जनरली ऊन के लिए अधिक उपयोगी है। अगर आप इसके बॉडी को देखें अच्छा खासा जो है इसमें ऊन के जैसे जो है आपके बाल पाए गए हैं, रेशे पाए गए हैं। यह पूर्णतः काले रंग का होता है, तो दिख ही रहा है पूरा ब्लैक कलर का रहता है। मांस का उपयोग चमड़े उद्योग में किया जा सकता है और नर में मोटी दाढ़ी रहती है, ठीक है। यहाँ पे अच्छी खासी दाढ़ी पाई जाएगी। मेन इसका जो पर्पज़ रहता है वो क्या रहता है, आपकी डिजीज़ रेसिस्टेंसी रहती है। इसमें से आपका ऊन का उत्पादन या जो चमड़े उत्पादन है उसमें किया जाता है।
नेक्स्ट जो आपकी मालबरी, इसका उत्पत्ति स्थान है आपका केरल और ये मांस के लिए पाली जाती है। इसका जो चमड़ा रहता है वो टेनिंग उद्योग में, टेनिंग मतलब अगर आपको पता हो तो चमड़े उद्योग में रहता है जिसमें कलर किया जाता है, ठीक है, डार्किंग की जाती है। आपने जनरली सुना होगा कि गर्मियों में टेनिंग हो गया, एक शरीर का रंग जो है काला हो गया, मतलब चमड़े जो रह गए वो कैसे हो गए, काले हो गए हैं। तो टेनिंग उद्योग में इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है आपका गद्दी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके सबसे पहला चीज़ तो ये है कि इसका उत्पत्ति स्थान हिमाचल प्रदेश मतलब कुल्लू मनाली, आपने अगर आप सुना होगा तो कुल्लू घाटी रहता है। इसकी विशेषताएं क्या है कि ये ऊन के लिए उपयोगी है, ठीक है। भारतीय नस्लों में जो ऊन के लिए या आपका दो नस्ल बहुत फेमस है, पहला है आपका पश्मीना या कश्मीरी नस्ल और दूसरा है आपका गद्दी नस्ल। ये दोनों ही नस्लों का उपयोग किसके लिए किया जाता है, आपके ऊन उत्पादन के लिए, <clears throat> ठीक है। पहाड़ों में पाई जाती है, अब ऑब्वियस सी बात है, हिमाचल प्रदेश पहाड़ी इलाका है, इसके कान झुके हुए रहते हैं, ये फिर वही याद ये रखना है कि ऊन उत्पादन एक किलोग्राम प्रति वर्ष के हिसाब से होता है। अच्छा, एक और ब्रीड यहाँ पे छूट गई है, वो है पश्मीना या कश्मीरी, इसके बारे में भी आप जान लीजिए। उत्पत्ति स्थान है कश्मीर, क्योंकि नाम से समझ आ रहा है कश्मीरी है। और जो ऊन रहता है ना, उसका उत्पादन एक से दो किलोग्राम प्रति वर्ष के रूप में किया जाता है। जो इनमें से क्वेश्चन आया था वो याद रखेंगे, मोहेर, ठीक है। जनरली मोहेर जो रहता है वो खरगोश के उसको कहा जाता है, बट इस केस में जो मोहेर उत्पादन के लिए अगर आपको नस्ल पूछा गया, विदेशी नस्ल भी है अंगोरा, ठीक है, वो भी आपका मोहेर के लिए रहता है। पर अगर भारतीय नस्लों में पूछा गया तो मोहेर उत्पादन किससे किया जाता है, पश्मीना से किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और एग्जॉटिक ब्रीड्स मतलब फिर वही विदेशी नस्लें, तो इसमें सबसे पहले अंगोरा है। तो अंगोरा का जो उत्पत्ति स्थान है तुर्की, इसको इंग्लिश में टर्की कहा जाता है। अ, इसका जो विशेषताएं हैं, इसके बाल मुलायम सफ़ेद होते हैं और इसके बालों में मोहेर नामक ऊन पाई जाती है। देखिए आप यहाँ ध्यान से देख सकते हैं कि <clears throat> body वैसे ही बहुत अच्छी खासी हेल्थी दिख रही है, पूरे बॉडी में ऊन ही ऊन जैसा दिख रहा है, और इसी ऊन को क्या कहते हैं, मोहेर, ठीक है। मैंने फिर बताया, अगर देशी नस्लों की बात की जाए तो आपकी पश्मीना या जो कश्मीरी नस्ल है उसमें मोहेर, और अगर विदेशी नस्लों की बात की जाए तो अंगोरा। अंगोरा को भेड़ जैसी बकरी भी कहा जाता है। देखिए अगर इसको आप ध्यान से देखिए एकदम भेड़ जैसी दिखेगी आपको, ठीक है। बकरी में अगर आप ध्यान से देखेंगे, बकरियों में बाल बहुत कम रहते हैं, भेड़ में बाल ज़्यादा रहते हैं, और भेड़ को जनरली उनके लिए ही पाला जाता है। बट, अ, बकरी में आप ध्यान से देखिए, बकरी क्या है, मीट के लिए यूज़ होती है, रेशे के लिए बहुत कम। बट ये जो अंगोरा नस्ल है भाई, ये तो कुछ खास है, और ये आपको देखने से समझ आ रहा है, जो अंगोरा नामक ऊन रहता है वो खरगोश से प्राप्त होता है, जबकि बकरी की एक नस्ल को अंगोरा रख दिया गया है, ठीक है। और अंगोरा से क्या मिलता है अपने को, मोहेर मिलता है, जैसे मैंने बताया था आपको। नेक्स्ट जो आपकी ब्रीड है, माफ़ कीजिएगा ये थोड़ा सा दूसरी तरफ चला गया। नेक्स्ट जो आपकी ब्रीड है वो, अच्छा कुछ और पॉइंट्स भी, ये भी मैं भूल गया था, सॉरी, कमर्शियल गॉट, ठीक है, मतलब व्यावसायिक बकरी के नाम से आपके अंगोरा को जाना जाता है। ये रिसेंटली पूछा गया आपका पीएटी का सवाल है कि कमर्शियल गोट किसको कहते हैं। देखिए ग्रामीण बकरी आपकी जमुना पारी होगी, शहरी बकरी आपकी कौन सी होगी, बर्बरी हो गई, और जो कमर्शियल गोट है, व्यावसायिक बकरी है, वो कौन सी होगी आपकी अंगोरा। ऊन उत्पादन दो किलोग्राम प्रति वर्ष के हिसाब से होता है। नेक्स्ट है आपका अल्पाइन, और इसका जो उत्पत्ति स्थान है, ओरिजिन है, वो है फ्रांस, यूरोप, या डुअल पर्पज़ है, ठीक है, दूध उत्पादन और मांस दोनों के लिए करते हैं। दो से ढाई लीटर दूध मिलता है। सफ़ेद का जो, सॉरी, शरीर का जो रंग है वो काला और सफ़ेद। जनरली इसको सफ़ेद तो आप नहीं बोलेंगे, तांबा कलर भी कुछ हद तक नहीं बोल सकते, हल्का सा ब्राउनिश रहता है इस टाइप का। पहाड़ी क्षेत्रों में उपयुक्त रहता है। बयानी की आयु जो आपका प्यूबर्टी टाइम है वो पंद्रह से सोलह माह। और सिंग की जो लंबाई है यहाँ तो दिख नहीं रहा है, देखिए बहुत छोटू सा दिखेगा आपको, एकदम छोटू सा, पाँच से सात सेंटीमीटर होती है। इसके बाद है नेक्स्ट जो आपका टोगनबर्ग, इसका ओरिजिन है स्विट्ज़रलैंड। यह नस्ल सिंग रहित रहती है, देखिए आप यहाँ सिंग देखेंगे ही नहीं, दिखेगा ही नहीं आपको सिंग कहीं भी। और चेहरे के दोनों तरफ कानों से थूथन तक, जो ये कान से ना, यहाँ से थूथन तक जो रहता है ना, भूरे रंग की धारियाँ पाई जाती है। अब यहाँ तो मैं दिखा नहीं सकता हूँ इस डायग्राम में, बट यहाँ थूथन में धारियाँ पाई जाती है। एक दुधारू नस्ल है, और याद रखेंगे कि इसमें भी दाढ़ी पाई जाती है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, इसमें दाढ़ी पाई जाती है। नेक्स्ट है आपका सानेन। सानेन से बहुत क्वेश्चन आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे कि बकरियों में बहुत इंपॉर्टेंट जो ब्रीड अगर आप किसी को कहेंगे तो वो सानेन है। क्यों है इसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले चीज़ तो इसका ओरिजिन स्विट्जरलैंड है। दूसरा जो इसको सबसे स्पेशल बनाती है, सबसे खास बनाती है, वो ये है कि इसको दूध की रानी, ठीक है, विश्व में दूध की रानी के नाम से जाना जाता है कि इसको सानेन को। और दूध उत्पादन तीन से चार लीटर, अभी अगर आप ध्यान से देख रहे होंगे तो दो लीटर तक जा रहा था, मैक्सिमम ढाई तक गया था, बट यहाँ पे आपका क्या है तीन से चार लीटर। जैसे आपका भैंस में क्या था मुर्रा, गाय में आपका क्या था हॉल्स्टीन फ्रीजियन, वैसे ही बकरी में आपका क्या है सानेन। इसका रंग सफ़ेद होता है, ठीक है, पूरा वाइट ही है। और मादा का वजन पैंसठ किलोग्राम और नर का वजन पचहत्तर किलोग्राम। अच्छा, एक मैंने एक गाय को जब पढ़ा रहा था तो मैंने एक कैरेक्टर बताया कि जो दुधारू नस्ल रहते हैं उनके थन जो रहते हैं, अयन जो रहते हैं ना, अडर्स, वो बहुत डेवलप्ड रहते हैं, बड़े रहते हैं। देखिए यहाँ पे आप ध्यान से इसी से आप पहचान सकते हैं कि ये कितना दूध उत्पादन देती होगी, ठीक है। इसका जो अडर है, अयन है, वो बहुत बड़ा है और इसके टिट्स भी जो हैं वो भी बड़े ही हैं। नेक्स्ट है आपका एंग्लो नूबियन। एंग्लो नूबियन से बहुत से एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा गया और बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछा गया है। वो क्वेश्चन ये था कि इसका संकरण, जैसा आपका मेहसाना था भैंस में, वैसे ही एंग्लो नूबियन है। तो इसका ओरिजिन क्या है आपका मिस्र जो है, इजिप्त वाला एरिया जो है वहाँ पर रहता है। यह जमुना पारी और न्यूबियन जो है ब्रीड है इंग्लैंड की, उससे बना है, इसलिए एंग्लो मतलब एंग्लो भारत को बोला जाता था। एंग्लो न्यूबियन भारत और जो इंग्लैंड है उसके दो नस्लों के क्रॉस से बना है। इसका दूध उत्पादन डेढ़ से दो किलोग्राम, फैट परसेंट जो रहता है पाँच प्रतिशत, और सिर्फ इसीलिए इसको किसी एक फेमस नाम से जाना जाता है, वो आपको नेक्स्ट पेज में मिल जाएगा। इसका शरीर जो रहता है रेशमी बालों से ढका रहता है, ठीक है। और ये रहा उसका जो मैंने आपको बताया पाँच प्रतिशत। अगर आपको पता हो तो जर्सी का जो दुग्ध में वसा प्रतिशत है वो लगभग पाँच प्रतिशत रहता है। इसलिए जो बकरियों का जर्सी है वो एंग्लो नूबियन को कहा जाता है। उसके बाद ये जो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है कि डुअल पर्पस ब्रीड में जो सबसे बेस्ट, देखिए अभी तक आपने देखा होगा बहुत सारे ब्रीड हैं डुअल पर्पस पर, अगर आपको सबसे उपयुक्त सबसे बेस्ट पूछा गया तो याद रखेंगे एंग्लो नूबियन सबसे अच्छी द्विकाजी नस्ल है, ठीक है। जैसे आपका गाय में था ना हरियाणा था, वैसे इसमें क्या है आपका एंग्लो नूबियन। तो ये थी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशंस आपकी बकरियों से रिलेटेड, ठीक है। तो इसमें हमने एग्जॉटिक और देसी ब्रीड्स दोनों को इंक्लूड किया, दोनों के बारे में हमने जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो आपको बताई। और इसके बाद भी अगर आपको फिर से वही कोई अगर डाउट हो तो बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में जाइए और ग्रुप्स में जाइए, आपके डाउट्स क्लियर होंगे, ठीक है। Thank you so much.